तो आज सुबह उठकर मेरा कोई मन नहीं था कि मैं कोई हैवी ब्रेकफास्ट करूँ। रोटी, पराठे, सब्ज़ी, ये सब कुछ खाने का मन नहीं था। बस मैंने अपने दो ब्रेड बनाए अच्छे से और चाय बनाई अपनी। That's it. चाय तो मेरी ऑल टाइम फेवरेट है। ऐसा लगता है कि अब यही मेरी बेस्ट फ्रेंड है जो कि मुझे टाइम देती है, जिसके साथ मैं ज़्यादा टाइम स्पेंड करना चाहती हूँ। एंड uh, मेरे माइंड को भी थोड़ा सा मतलब पीसफुल जैसा फील हो जाता है इसे पीकर। सबकी अपनी एक हैबिट होती है तो मेरी शायद यही है। मुझे ख़ुद के साथ टाइम बिताना बहुत पसंद है, बहुत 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 ज़्यादा, किसी दूसरे से ज़्यादा। अपने साथ टाइम बिताओ और मेरे साथ हो a cup of coffee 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 and a cup of tea, that's it. तो मैं कोशिश करती हूँ दिन भर में मेरे पास कोई ऐसा टाइम ज़रूर मैं निकालूँ कि मैं ख़ुद के साथ टाइम बिता पाऊँ। ज़िंदगी में हज़ारों चीज़ें चलती है और फिर सोचना भी तो होता है ना कि हमने आज तक क्या किया, क्या कर रहे हैं या क्या करेंगे हम, नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए लाइफ में जीने का, ये सब सोचना भी तो पड़ता है सबको। और जो नहीं सोचते, जो ऐसे ही चलते आ रहे हैं, वो भी ठीक है। कहते हैं आप सोच कर लाइफ बिताओ तो आप क्या ही जी रहे हो, क्योंकि जो हम सोचते वो तो नहीं होता, जो खुदा ने हमारे लिए डिसाइड किया होता है वही होता है और I think वो बेस्ट होता है। भले हमें आज बहुत बुरा लगे बट पता चलता है कि अच्छा जो हमारे साथ हुआ है वो वेस्ट नहीं था। कुछ भी इस ज़िंदगी में वेस्ट नहीं है, सबका एक मीनिंग है, चाहे वो कुछ भी हो। हमारे घर कोई आ रहा है, हम जो भी खा रहे हैं, किसी से मिल रहे, कुछ भी हैपनिंग हो रही है, सब कुछ रिलेटेड ही होती है। तो इसलिए क्या इतनी टेंशन लेनी सोच सोच के, जैसे जी रहे हो वैसे जीते रहो। हाँ, बट लाइफ में एक मोटिव ज़रूर होना चाहिए। This I have noticed. Motive रहने से ज़िंदगी का एक मकसद हो जाता है जीने का, और जब मोटिव नहीं रहता तो फिर ऐसा लगता है वेस्ट ऑफ लाइफ। ठीक है, ये नहीं कि आप हमेशा अपनी चलाओ, दूसरों की भी सुन सकते हैं अगर आपका दिल चाहे तो। वैसे तो आजकल यही एजेंडा लेके घूमते हैं लोग कि अपनी मर्ज़ी से jio, अपनी मर्ज़ी की लाइफ।
एंड ऑल, पता नहीं क्या क्या है। बट ऐसा नहीं होता। जो लोग ये ज़्यादा एजेंडा घुमाते हैं और लेके घूमते हैं ख़ासकर, वही तो नहीं जी पाते ना अपनी मर्ज़ी की लाइफ एंड ऑल। आप जहाँ रहते हो, जब तक आप मतलब देखो, अगर आप कहीं रह रहे हो तो अगर आपके गार्जियन हैं तो आपको उनके हिसाब से भी थोड़ा बहुत चलना ही पड़ता है। दैट्स ट्रू. इसका मतलब ये नहीं है कि आप उनके ग़ुलाम हो या फिर आपको स्टैंड लेना नहीं आता अपना या आप बाउंड हो चुके हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। Just because we respect them, we want to give respect them और वी वांट टू फॉलो, ये सारी चीज़ें होती हैं। We want to obey them. आज आप वही ज़िंदगी जी रहे होते हैं जो आपने हमेशा से सीखी है, अपने घर में, अपने घर के बाहर, अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों से, अपने पेरेंट्स से, भाई बहन जो भी है सबसे। तो ये सारी चीज़ें रिफ्लेक्ट करती है कि किस एटमॉस्फेयर और माहौल में आप जिए हो। So just try to be a good person and मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।